जुहू बीच है जैसी जुहू बीच से आप आएंगे तो पहला गली आ जाएगा यहां सन्नी देवल का अपना इस्टूडियो है सन्नी इस्टूडियो के नाम से जाना जाता है जो मुंबई में बहुत फेमस है और आगे सहां से मुरेंगे तक्ष्यकुमार के घर के लिए गल शूडियो में क्या होता है कि जितने भी मुबी वगरा है सारा शूटिंग होता है इसी में इसी के अंдर में रिमीक्सिंग वगरा सारे चीजी कें से जीश में किया जाता है तरविंडर जी निद्विल का है já उनके गर के ज़स सामने बांस पारी है यहां पर देख सकते हैं इनका जितने भी मूवी है सारे मूवी पिक्चर यहां पर लगा हुआ और आप इयुद्ब के गदर टू मूवी है तो उसका लगा हुआ है और सामने उधर से गली है इधर बीच है इधर जाएंगे तक शेकुमार का घर है और सामने देख सकते हो वो सिल्फा सेटी का घर और सरधा कपूर का ओहीं पर है देख सकते हो ओहीं तो दोस्तों ए जो घर आप देख रहे हैं सिल्फा सेटी जी का घर है जो सुपर डांसर की जज है और काफी संद्रhouर एक ट्रेस भी है, काफी चरह मोवी वी दे चुकी है और काफी उनका नाम चलता है और जिस्षी बिल्डिंग में रहते हैं के नाम किनारा है और इसा बिल्दिंग और रहती है और काफी संदार यहाँ का महौल में देख सकते हैं वास भगेरे भी लगा हुए और यहाँ पे काफी ज़़्यादा पेर पोधा भी है यहां का वाता परण बहुत ही बड़ीया है और बिल्दिंग के साथ उसके साथ निकाली हुई है आप लोग जानते होई एगा यही सरधा कपूर का घर है जो उनके पिता के नाप सकती कपूर है और इसी विट्डिंग वे रती हलां कि बिल्डिंग पीछे है काफी संदार बिल्डिंग बना गया है और इनके पास यहाँ सकते हो यही है यहां से लेकर उहां तक और सामने उधर सेथि जी का घर है तो एवी त्र्सट जीस and c hacksan कि पास मी यहां ही है और और बगल में आनकी अख्छेकुमार औरित आरह घर है उनका अलग गली में और इनका अलग गली में बां कितना मस्त है काुक आधा करग काफी संदार मकान बना रहा खाईन होने